आप सोचोगे ये क्या है ये जानना चाहते हो ना तो शुरू से एंटर किसी वीडियो को देखें और इस टॉपिक को बिलकुल असाना बनाते हैं Let's move ahead with me with this content that is change in demand The concept I am going to discuss here in today's video of economics Very important content that is change in demand Maang mein pariwortan hai kya? साफ लगता है कि मांग में परिवर्थन ना मांग कब बदलना you are right बट चीज इन दिमांड को जब हम economics में discuss करते हैं थोड़ा detailed described concept है ये आपको बताता हूं मैं किसी भी वस्तू या सर्विस या सेवा की जो मांग होती है उसमें परिवर्थन होता है एक तो होता है price एक होता है other than price other factors तो आज changing demand को हम दोनों पहलों से discuss करेंगे changing demand due to price and changing demand due to other factors आपको पता होगा कि मांग को सिर्फ वस्तूगी कीमन उसका price effect नहीं गरता other factors भी है consumer की income है consumer का taste है government की policies है बहुत से factors हैं आप इससे पहले economic से related बहुत सी videos है उनको देखकर जान सकते हो जो demand से related है आप चानते भी होगे कि other factors भी demand को effect करते हैं आपको एक बात और बताता हूँ वड़ी interesting जब हम changing demand को discuss करेंगे इसमें एक concept आएगा movement along demand curve इसका मतलब क्या होता है कि demand curve के साथ साथ चलना है हमने जैसे law of demand में discuss करते हैं कि demand curve negative curve बनती है just see this from A to B जा B to A ये जो अगर shifting एक point से दूसरे point पर demand curve जो बनी हुए उस पर जाते हैं इसको movement along demand curve कहते हैं इसमें जो change in demand के दो पहलू हम discuss करेंगे one is the extension in demand and second one is the contraction in demand मांग का विस्थार उसका फैलना और मांग का संकूचन मांग का सीमित होना इसको हम movement along demand curve करेंगे और movement along demand curve तब होता है जब price में परिवर्तन हो दूसरा पहलू जो हम आज की वीडियो में discuss करेंगे shifting demand curve जब demand curve shift ही हो जाए अपने base को छोड़कर जा तो forward move कर जाए जा backward हो जाए अपना स्थान ही छोड़कर एक नई curve बन जाए उसको shifting demand curve कहते है और demand curve में shift तब होता है जब other factors demand को effect करते है price effect नहीं करता others factor अगर effect करें तो उसको हम shifting demand curve कहते है इसमें हम दो situation को discuss करेंगे increase in demand and decrease in demand तो इन contents को हम detail में देखते हैं आज की वीडियो में उसको समझते हैं last second तक वीडियो को देखें ये student तो आज का जो topic मेंने जैसे आपको बताया था वो शुरू करते हैं change in demand उसको क्या है change in demand मांग में परिवर्तन मांग में परिवर्तन को समझने के लिए हमें एक बात निश्चित रुप से जाननी होगी कि due to certain reasons due to certain factors demand is affected in any economy time and again किसी भी अर्थ विवस्ता में समय समय पर मांग में परिवर्तन होता है बहुत से factors के कारण उन्ही को समझने के लिए change in demand के concept को अगर हमने जानना है तो हम detail में बात करते हैं इस बारे में सबसे पहले factors affecting demand can be classified into two parts जो factors demand को effect करते हैं उस पर परभाव डालते हैं अपना उनको दो भागों में बाढ़कर हम देख सकते हैं सबसे पहले change in demand due to change in price price के कारण वस्तू की कीमत के कारण वीडियो अलड़ी मेरे इस चैनल पर हैं तो demand के कारण यो change आता है price में उसमें एक बात हम सीखेंगे आज की वीडियो में उस स्थिति को अगर हम graphically पेश करते हैं demand curve बनाके उस स्थिति को moment along demand curve कहते हैं मांग वकर पर परिवर्तन मांग वकर के उपर परिवर्तन जो भी change होगा जो बनी हुई demand curve है उसके उपर ही होने वाल है कब जब demand में change हो वस्तू की कीमत के कारण, price के कारण दूसरा part आप इसको देखते हैं जो right hand side पे देखो box बनावा है change in demand due to change in factors other than price वही वस्तू की मांग को सिर्फ price परभावित नहीं करता दूसरे factors भी है fashion है, income है, बहुत से हैं वो हम आगे बात करते हैं तो उसके कारण जो change होता है जब उसको graphically दिखाते हैं तो उस स्थिती में movement along demand curve नहीं होती जैसे price में होता, तब होता है shift in demand curve, demand curve shift कर जाती है भी, नहीं demand curve बन जाती है, कैसे बनती है आओ सारा कुछ तो आज हम discuss करने वाले हैं और बहुत आसान बनाने वाले हैं सबसे पहले हम बात करते है change in demand due to change in price जिसको हम स्थिती को में ने बताया कि moment along demand curve अगर हम उसको graph में दिखाएं, तो जो भी परिवर्तन होगा, वो बनी हुई मांग वकर के उपर ही होगा, ये दिहान रखना when other factors remain the same change in demand due to change in price can be expressed on same demand curve with different points on same demand curve बात-बार वही बात बता रहा हुँ मैं, जब दूसरे factors जैसे economics में मैंने बताया हुए बहुत से वीडियो में जब भी हम economics का उलाओ आरते हैं when other things remain same जब दूसरे factor जो है, वो same रहें उनमें परिवर्तना हो और price में परिवर्तन के कारण जो demand के अलग-अलग points बनते हैं, जो demand बनती है, अलग-अलग, जब उसको demand का उपर दिखाते हैं, तो same demand का उपर different point बनते हैं, ये धियान रखना, in such case there are two moments on demand का उस पे जो different point demand का उपर बनेंगे उनमें दो तरह की moments देखने को मिलेंगी भी, दो तरह की moments, कौन-कौन सी, वो बताता हूँ मैं आपको, इसी कारण इसको moments along demand का कहते हैं, क्योंकि जो भी परिवर्टन होगा मांग मकर जो बनी हो, या उसी के उपर होगा, तो इसमें जो दो moments की बात कर रहा था, पहली moment है extension in demand, मांग में विस्थार, पंजाबी, स्केंदे नेजी, मांग विचवादा, yes contraction in demand, मांग में संकूचन जो दूसरा परिवर्टन देखने को मिलता है मांग का संकूचित हो जाना, चोटा हो जाना, कम हो जाना, कैसे out access करें इसके बारे में सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ extension in demand, जब price में विवर्वर्टन हो तो मांग में जो extension है, विस्तार किस स्थिति को कहते हैं, other thing remains same when demand for any commodity rises with falling price is known as extension of demand, जब भी किसी commodity की price में कमी आएगी तो उसके कारण जो मांग में बिधी होती है, जो मांग में change आता है, बढ़ती है मांग, उसको हम मांग का विस्तार कहते हैं जब भी किसी वस्तू के price में कमी आए और उसके कारण demand में जो विस्तार होता है that is the situation जिसकी मैं बात कर रहा हूँ मांग में विस्तार तो हम इसको देखते हैं, एक schedule के रूप में नीचे देखिए PX and DX, ये दिखाया हुए वस्तू का price, 5 है demand एक unit, वस्तू का price कम हुआ, माल लो 5 से कम होकर 1 हो गया, then demand going to increase up to 5 और माल लो इसकी demand बाच होगी demand बढ़ी, क्यों बढ़ी क्योंकि price कम हुआ, that is a situation of extension of demand इसी को तो मांग का विस्तार कहते हैं, इसको हम चित्र में देखते हैं, ध्यान से देखिए OYX पर PX, वस्तू का price, और OX axis पर demand of X, X क्या है कोई भी वस्तू हो सकती है, उसकी कीमत कितनी है, सबसे पहले मेंने जैसे schedule में आपको दिखाया था, माल लो वस्तू का price 5 से demand 1, तो क्या हुआ price 5 जो demand है 1, जब इन दोनों के सीधे points को हमने graphically जैसे मिलाते हैं, उनको मिलाया तो हमारे पास जो point of intersection है, काट माविंदू A आ गया, ओके फिर क्या हुआ, वस्तू का price 1 हुआ अगर इस curve को समझ लिया, तो आगे सारा question बहुत असाना होने वाला है देहान से माल उसका price कम होकर 1 हो तो demand देखो बढ़कर 5 होगी जब price 1 था demand 5 हुई तो उनका जो common point बना graphically जैसे हम शो करते हैं, वो कौन सा बना B, जैसे 1 से इधर आ रिया line और 5 से इधर, दोनों कहां मिले B पर, तो ध्यान से देखो, जो demand curve A से शुरू हुई थी, वो extend होकर कहां तक चलेगी B तक same curve रही जितनी भी movement हुई demand का अपर जरूरी नहीं यह दो और भी हो सकते हैं, example मालो बीच में तीन हो तो इसी पे आएगा, तो ऐसी स्थिति को मांग में विस्तार कहते हैं extension in demand यह बात हमें ध्यान रखनी हो clear? next one contraction in demand जब वस्तु का price बढ़ जाए और वस्तु की जो commodity की demand है, वो कम हो जाए fall हो जाए, falls means कम हो जाए तो उस स्थिति को हम contraction in demand कहते हैं, demand संकूचित हो गई कैसे? example देखो schedule के रूप में, मालो वस्तु PX है और demand उसकी DX है X कोई वस्तु है जिसका price है वस्तु PX नहीं है ध्यान से, मैंने गलती से बोला price of X, PX था मतलई है, कि X कोई वस्तु है उसकी कीमत है, DX का मतलई उसी वस्तु की demand है ये, वस्तु का price एक है, demand 5, वस्तु का price बढ़ कर 5 हुआ तो demand कम होगी, जैसे हम law of demand में भी देखते हैं, अब इसको ग्राफिकली देखें, जो ये जो schedule बना हुआ है, ये मांग कि संकूचन को show कर रहा है, मांग कम हो रही है, next बात करते हैं, अब इसको ग्राफिकली, ग्राफिकली देखो, left and side पे grab बना हुआ है सबसे पहले वस्तु का price एक है, demand पांच दोनों का जो common point है कौन सा बना, A ओके, फिर क्या हुआ, price बढ़कर कितना हुआ, पांच और demand कम होकर कितनी होगी, एक तो दोनों का जो common point है जिसको point of intersection जा काटवाँ विंदू कहते हैं, प्रतिशे तक विंदू हो कौन सा आगया, B और ध्यान से देखो, demand कव A से चली थी, कहाँ पहुँच गी, कम होती होती, demand B तक पहुँच गी इसको contraction of demand कहते हैं यही तो हमने schedule में दिखाया, यही हमने curve में दिखाया, that is the situation of contraction in demand मांग में संकूचन next इसको आप समझ गए होगे, दोनों स्थितियों में चाहे extension of demand है contraction of demand है, in both cases, moment along demand curve remains, जो भी moment होगी वो demand curve के उपर ही रहेगी, उपर कब नहीं होती आउँ उसको भी समझते हैं, वो दूसरा part है, मैं उपर उपर तो कह रहा हूँ कब नहीं होती, फिर वो क्या स्थिति होती है, उसको भी जानते हैं, next part देखते हैं हम इसका change in demand due to other factors other than price जब price के इलावा दूसरे factory effect करें demand को, उसको हम shift in demand curve की situation कहते हैं, graphically कारण क्या है, तब demand curve मैंने कहा, demand curve same उसी curve पे change नहीं होगा, अब demand curve अपना जगा छोड़कर एक नहीं demand curve बन जाएगी, जिसे हम shift in demand curve कहते हैं, when price of any commodity remains constant वस्तु का price तो अब स्थिर रहा, जैसे पहले स्थिति में मैंने बताया था, कि वो extension and contraction में वस्तु other factors same रहे, अब यहाँ पर price same रहा any change in demand takes place due to other factors, such situation always depicts a new demand curve, जब भी दूसरे factors के कान demand में change होगा, तो एक नहीं demand curve हमें दिखाई देगी, then there are two types of changes, यहाँ में भी दो type की changes है, इन बहुत changes shift in demand curve takes place दोनों ही स्थितियों में demand curve अपनी position को छोड़ेगी और एक नहीं demand curve वनेगी, same demand curve नहीं रहने वाली, जैसे पहले मैंने extension and contraction में बताया, वहाँ same demand curve थी उसी पर movement थी, अब नहीं demand curve है, दो स्थितियां कोण सी है, increase in demand and decrease in demand yes, तो सबसे पहले एक बात बता दू, मैंने का other factors की बात की थी, इसके regarding मैंने complete video डाल ली हुई है, इसी channel पर factors affecting demand, अब उसको देख सकते हो कि demand को कौन कौन से factors प्रभावित करते हैं, demand काम हो जाए ज़्यादा price के इलावा, income of the consumer price of substitute goods change in size of consumer groups, tax policy of government, distribution of income price of complementary goods abnormal circumstances consumer preferences और बहुत से, price के इलावा ये सारे factory भी demand को effect करते हैं, एक दो बदाता हूँ, जैसे income of consumer consumer की income बढ़ी तो demand बढ़ेगी कम होई तो demand कम okay, सरकार की policy, अगर सरकार ने tax ज़्यादा लगा दी tax policy के कारण तो कीमत बढ़ जाएगी demand कम tax कम किया किसी वस्तुपर उसका price कम होगा, demand बढ़ जाएगी, ऐसे सारे के सारे जी factors हैं, जो demand को effect करते हैं, other than price की जब बात होती है, तो इनी factors के कारण, दो स्थितियां थी, जिसमें से पहली स्थिति की बात कर रहा हूँ, मैं increase in demand increase in demand की स्थिति का मतलब क्या होता है इसको समझने के लिए economics में आगे दो स्थितियां पैदा होती है, ध्यान रखना पहली जो position है, that is same price more demand जब हम increase in demand, जिसका मतलब है मांग में भृधी, तो उसमें दो स्थितियां बनती हैं, जिसमें से पहली स्थिति की जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वो है same price more demand price same रहे, फिर भी demand बढ़ जाए, तो इस situation को हम increase in demand कहते हैं जब ही दूसरे factors के कारण, अब price same है, demand जो ज़्यादा क्यों होई दूसरे factor effect कर रहे हैं न, इसका मतलब तो ऐसी स्थिति को हम increase in demand कहते हैं, same price more demand, example देखिए मांग लो PX price of X है, and DX demand of X है जैसे मैंने आपको पहले की examples में बता है वस्तु को price 5 है, demand 4 है, वस्तु का price 5 ही रहा पर demand बढ़ गराठ होगी, क्यों होई दूसरे factors के कारण, consumer की income बढ़ गी, government X कम कर दिया consumer की preference change होगी, कुछ भी कारण हो सकते हैं भी, वो मैंने आपको जो मैंने दिखाया ये 5 वस्तु का price था, demand 4 थी, जैसे यहां पर शोकी है, जो दोनों का common point बढ़ ग्राफिकली जब हम बनाते हैं, तो यहां पर बना that is A point, ओके फिर क्या हुआ वस्तु का price तो बाजी रहा, बट demand बढ़ कर other factors के कारण 8 होगी, तो अब जो point of intersection है, प्रती 6 दक विंदू, काटमा विंदू, बो कौन सा बन गया, B, जब पहले A था तो demand curve कौन सी थी, D, D demand curve हमें पता है, demand curve का जो slope है, वो downward negative formation में होता है, demand और price का negative relation है, अब क्या हुआ क्योंकि demand बढ़ गी price सेम था नहीं demand curve बन गी, D1 D1, जो B point में से निकल रही है, तो demand curve अपनी पहले की जंगा को छोड़कर shift हो गई, और ऐसी shifting जो demand curve right hand side की और upward shift होती है, इसको forward shifting कहते हैं, आगे की और shift हो गई, आगे की और अपना स्थान छोड़कर आगे चलेगी, समझ लगा, clear है, इसको मांग वकर में परिवर्तन कहते हैं, मांग वकर पर परिवर्तन, नहीं मांग वकर में परिवर्तन, मांग वकर अपना जंगा छोड़कर तूसरी साइट पे चलीगी, आगे forward कर गी, second case, ऐसी increase in demand का ये भी है, more price same demand, price मालो, वस्तू का 5 रुपे था, demand 4 थी, price बढ़कर 10 हुआ, demand फिर भी 4 रही, जबकि economics का लाख रहता है, कि जब price बढ़ता है, तो demand कम होती है, क्यों नहीं कम होई, other factors plays a very important role positively, demand फिर भी कम नहीं होई, इसका मतलब ये स्थितिवी economics नें, अगर तो common point यहाँ पर कौन सा बन गया, a, clear ध्यान से, और फिर क्या हुआ, वस्तू का प्राइस बढ़कर हुआ, 10, demand फिर भी 4 रही, तो common point यहाँ बन गया, अब b, ध्यान से देखे, demand फिर भी वही रही, प्राइस बढ़ने के बावजू, पहले demand curve, जब a point पे थी, d, d, demand curve थी, अब demand curve ने अपना base छोड़ा, भी जैसको कहते हैं, base छोड़ा और नहीं demand curve बन गी, d1, d1 यह भी तो shifting हुई और कौन सी shifting है, यह forward shifting, that is the case of increase in demand, in both cases, demand curve shifts, not only shifts, rather shifts forward, आगे की और shift कर जाती है, जब भी right hand side upward की हो, ध्यान रखना इस बात को, next है decrease in demand, मांग में कमी, मांग में कमी के भी same case है, आप थोड़ा जल्दी करते हैं, पहला case है, same price less demand, वस्तुगा price same रहा, फिर भी demand कम होगी भी, इसी को तो मांग की कमी माना जाएगा ना, क्यों कम होई demand क्योंकि दूसरे factor अपना रोलादा कर रहे थे, जिनकी बात की factors affecting demand, इसको अफ ग्राफिकली देखते हैं, वस्तुगा price 5 था, demand 4 थी, तो common point कौन सा था, ये वाला A, demand curve कौन सी थी, A में से जो निकल रही हमें, demand curve का जो trend है, ऐसे बना होता है, तो d-d demand curve, left to right downward होता है, negative relation है price और demand में, हमें ये पता है, सारा law of demand में हम कर चुके हैं, तो अब क्या हुआ, वस्तु का price 5 थी रहा, price same, पर वस्तु की demand 4 से कम होकर कितनी होगी, मालो 2 होगी, तो दोनों का common point आप A नहीं, intersecting point कौन सा बन गया है, या B ग्राफिकली, तो अब demand curve इस point में से जब निकले गी, तो D1, D1 बन गी, demand curve फिर shift होई, पर इस बार left and side की और नीचे की और shift होई है, तो इसको backward shifting कहते हैं, पीछे की और shift हो जाना, clear, दूसरा case decrease in demand का, जिसको backward shifting कहते हैं, ये भी बनता है, less price, same demand, वही वस्तुगा price 5 था, demand 4, वस्तुगा price कम हुआ, demand बढ़नी चाहिए थी, फिर भी उतनी रही, other factors ने role negative के रूप में किया, वही demand के लिए, तो अभी तो इसको decrease in demand की situation कहते हैं, मांग का कम होना, इसी को कहते हैं, इसको भी देखते हैं, demand कव है, initial stage पे, वह d, d demand कव बन गी, ये वाली, जो ए में से निकल रही है, वस्तुगा price कम होके 2 हुआ, 2, yes, ये वाला point, बट वस्तुगी demand फिर भी, 4 रही जबकि बढ़नी चाहिए थी, तो demand कव अब बी, जो common point है, उसमें से निकल रही है, एक नहीं demand कव, पहली demand कव ने अपनी जगा छोड़ी, नहीं demand कव बन गी, पर पीछे की और जा रही है, भी आगे नहीं बढ़ रही है, इसे भी तो backward shifting कहेंगे, that is also the second case of decrease in demand, इसी situation को भी हम मांग में कमी कहते हैं, clear हो गया भी backward shifting, demand कव नहीं बन जाती है, अपने जगा छोड़ी इस सारा केस है, increase in demand, yes student, I think the whole concept is clear, simple है, but technical है, थोड़ा दिमाग में बिठाना बढ़ेगा, थोड़ा सा recapitulate, जो हमने movement along demand कव किया, कि demand कव के साथ साथ ही चलना है, उपर या नीचे जाना है, उसी करव पर कव नहीं बनेंगी, वो position होती है, price के कारण, ये हमने आज डिसकस किया, और जब हम करते हैं, कि demand कव नहीं बन गई, shift कर गी, उस अपने base को छोड़ कर जाता हो, आगे चलेगी, जब पीछे चलेगी, backward movement हुई, जब forward movement हुई, एक नहीं डिमांड कव, जिसको shifting कहते हैं, वो जो कारण होता है, उसका shift होने का, वो होते हैं other factor, other than price, इन सबको हमने detail analysis किया, जिसमें हमने ये भी देखा, कि increase in demand, or decrease in demand का case बनता है, shift in demand काव के case में, I think, वीडियो का जो हिस्सा आपको लगता है, कि कोई content क्लियर निया, उससे में जाएं दुवारा से देखने हैं, इस रास्ते को आसान बनाएं, इस चैनल पर, already economics और commerce के subject से लेटर, बहुत सी वीडियो हैं, बहुत भी आती रहेंगी, complete content को सुमझें, till then,